Question number ten, how many five digit prime numbers can be obtained by using all the digit one two three four five without repetition of the digit. So हमारे पास पांच डिजिट है, वन टू थ्री फोर फाइव, और हमें प्राइम नंबर बनाना है। प्राइम नंबर क्या होता है? वैसा नंबर जो वन से और अपने आप से सेल्फ से डिवाइड हो, ठीक है। अब ये पांच डिजिट से ही नंबर बनाना है, तो अब क्या करते हैं कि ये पांच डिजिट से जो भी नंबर बनाएंगे तो उस हर नंबर का सम ये पांच डिजिट ही होगा। तो पहले ये पांचों को जोड़ लेते हैं, five plus four nine, nine three twelve, two fourteen plus one fifteen, मतलब फिफ्टीन इसका जोड़ आ गया। और आपको पता है कि जो थ्री का मल्टीप्लिकेशन का रूल होता है, थ्री का मल्टीप्लिकेशन का रूल होता है कि कौन सा नंबर थ्री से डिवाइड हो, तो आपको पता है कि अगर उसका सम, वो नंबर का सम थ्री से डिवाइड है, डिवाइड हो जा रहा है, तो वो नंबर भी थ्री से डिवाइड होगा। मतलब इस पाँच से जो भी नंबर बनेगा उसका सम फिफ्टीन है, ये दिख रहा है हमें थ्री से डिवाइड हो रहा है फाइव टाइम्स में। इसका मतलब कि एक से लेकर पाँच तक जितना भी नंबर हम बनाएंगे, कोई भी कॉम्बिनेशन किसी भी अरेंजमेंट में, वो थ्री से डिवाइड हो जाएगा। और प्राइम का रूल क्या है कि वो वन से और सेल्फ से डिवाइड होना चाहिए। तो ये रूल यहाँ वॉयलेट हो गया, मतलब हर नंबर तीन से डिवाइड हो जाएगा। इसका मतलब है कोई ऐसा नंबर पॉसिबल नहीं है वन टू थ्री फोर फाइव से जो प्राइम हो सके। सो इसका आंसर सिंपल हो जाएगा ज़ीरो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।